तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप सभी को दंगल टीवी पर आने वाले सीरियल नथ कृष्णा और गौरी की कहानी के नए कास्ट के पर डे सैलरी के बारे में बताने वाली हूँ, जो कि शायद ही आप सभी जानते होंगे और जानना चाहते हैं तो हमारे वीडियो के साथ अंत तक बनी रहिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और सबसे पहले बात कर लेते हैं नंबर फर्स्ट प्रतिमा कन्नन, जो कि सीरियल में दादी का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पैंतीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर सेकंड अमन माहेश्वरी, जो कि सीरियल में अज्जू का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर थर्ड ईशिता गांगुली, जो कि सीरियल में गोपाला का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पैंतालीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर फोर्थ अजय सिंह चौधरी, जो कि सीरियल में सुकांत का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का चालीस हजार रुपए लेते हैं। नंबर फिफ्थ अदिति असीजा, जो कि सीरियल में जानकी का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर सिक्स्थ वंदना विठलानी, जो कि सीरियल में मिसेज नारायण का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पैंतीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर सेवेंथ अलीशा पनवर, जो कि सीरियल में गौरी का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पचपन हजार रुपए लेती हैं। नंबर एट्थ अर्जुन सिंह, जो कि सीरियल में जीत का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पैंतालीस हजार रुपए लेते हैं। नंबर नाइन्थ चाहत पांडे, जो कि सीरियल में कृष्णा का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पचपन हजार रुपए लेती हैं। नंबर टेंथ संजना फड़के, जो कि सीरियल में सरसवाली का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर इलेवेंथ विक्की आहूजा, जो कि सीरियल में रघुवेंद्र का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पच्चीस हजार रुपए लेते हैं। नंबर ट्वेल्थ नितिन बाबू, जो कि सीरियल में अभिमन्यु का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेते हैं। नंबर थर्टीन अनुपमा सोलकी, जो कि सीरियल में कलावती का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेती हैं। तो अब आप सभी का क्या कहना है और आपको ये सीरियल कैसा लगता है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।